Hello friends, welcome to ZONE TECH online classes on ZONE TECH digital. तो फ्रेंड्स, आज से हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं building material and construction subject को हमारे मेंस एग्जामिनेशन के लिए। अब जैसा कि आप सब लोग जानते हो कि building material and construction subject को हम लोग ऑब्जेक्टिव पर्पस से भी पढ़ते हैं और ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन के अंदर भी इस टॉपिक से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी काफ़ी अच्छा खासा वेटेज इस सब्जेक्ट का ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन के अंदर रहता है। लेकिन मेंस एग्जामिनेशन के अंदर भी building material and construction subject अच्छा खासा वेटेज रखता है, क्योंकि यहाँ पर आपकी राइटिंग स्किल्स चेक होती हैं। देखिए, मेंस एग्जामिनेशन जो होता है वो कुछ भी नहीं है, खाली और खाली आपकी राइटिंग स्किल्स हैं। नॉलेज आपको होगा, पक्की बात है, लेकिन किस तरीके से आप अपनी नॉलेज को नपे तुले शब्दों के अंदर, कॉपी के अंदर बयां करके आ रहे हो, इस पर डिपेंड करता है कि आप मार्क्स कितने ऑब्टेन कर पाओगे। तो राइटिंग स्किल्स जो हैं मेंस एग्जामिनेशन के अंदर सबसे बड़ा फैक्टर है। अगर आपकी राइटिंग स्किल्स अच्छी हैं तो नो डाउट आप मेंस एग्जामिनेशन के अंदर बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे। लेकिन अगर आपकी राइटिंग स्किल अच्छी नहीं है, भले ही फिर आपको नॉलेज कितना ही ज़्यादा क्यों ना हो, लेकिन वो नॉलेज किसी काम का नहीं रहेगा, क्योंकि अपनी नॉलेज को आपने कॉपी के अंदर लिखते समय सही तरीके से बयां नहीं किया, तो इस वजह से आपके मेंस एग्जामिनेशन के नंबर उतने नहीं आ पाते हैं। तो जब रिजल्ट डिक्लेयर होता है मेंस एग्जामिनेशन का, तो कई बार स्टूडेंट जो सोच रहा होता है कि मेरा सिलेक्शन पक्का है, वो सिलेक्शन की दौड़ से बाहर हो जाता है। अब ऐसे में वो स्टूडेंट्स जो नप्पे तुले शब्दों के अंदर अपनी नॉलेज को कॉपी के अंदर लिखकर आते हैं, वो इस रेस के अंदर आगे निकल जाते हैं। तो मेंस एग्जामिनेशन को क्लियर करने से पहले दिमाग के अंदर एक बात बैठा लें आप लोग कि राइटिंग स्किल्स जो हैं वो आपका प्राइम फैक्टर है, मेन फैक्टर है, या कह सकते हैं कि आपका की फैक्टर है जो आपको इस मेंस एग्जामिनेशन के अंदर आगे लेकर जाएगा। तो building material and construction subject जो होता है हमारा, उसके अंदर कोई न्यूमेरिकल तो है नहीं। जैसा कि आप पढ़ते हो Strength of Material, जैसे आप पढ़ते हो आरसीसी, जैसे आप पढ़ते हो डिजाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर्स और आपका जियोटेक इंजीनियरिंग, तो इसके अंदर आपके न्यूमेरिकल जो टॉपिक हैं वो काफी ज्यादा बनते हैं। लेकिन building material and construction subject के अंदर आपका न्यूमेरिकल नहीं बनता, यानी टोटली थ्योरी बेस ही है आपका क्या रहेगा, टॉपिक रहेगा, यानी एंटायर थ्योरी है और सिर्फ लिखना है इसके अंदर। अब नॉलेज तो बहुत ज्यादा है, यानी building material and construction subject का जो एरिया है वो नॉलेज एरिया काफी वास्ट है, बहुत बड़ा है। अब उतने बड़े नॉलेज को अगर गिने चुने चार या पांच क्वेश्चन आ रहे हैं, उनके अंदर आप लिखकर आना चाहें तो किस तरीके से लिखेंगे, तो इसके लिए जरूरी है आपको राइटिंग स्किल समझ में आनी चाहिए। देखिए, building material and construction subject के जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे उन क्वेश्चंस को लिखने के दो तरीके होते हैं। एक तो ऐसा है कि सिर्फ खाली आप कॉपी भर के आ जाएं, तो कॉपी भरकर अगर आप आ रहे हैं तो उसके अंदर एग्जामिनर का जो व्यू होता है आपकी कॉपी चेक करने का, वो होता है जस्ट एवरेज मार्किंग।
तो जैसे ही आपकी कॉपी के अंदर एवरेज मार्किंग हो जाएगी तो आप स्कोर से काफी नीचे आ जाएंगे, यानी जो आप स्कोर एक्सपेक्ट करके चल रहे थे तो उससे काफी नीचे आपको मार्क्स मिलेंगे। लेकिन यहीं पर अगर आपकी राइटिंग स्किल्स थोड़ी सी इंप्रूव हो, जैसे कि कि मुझे सिर्फ कॉपी भर के नहीं आनी है, मुझे सारे के सारी चीजों को एक्सप्लेन करना है पॉइंट फॉर्म के अंदर, यानी जो क्वेश्चन मुझसे पूछा गया है उसका जो आंसर है अगर मैं पॉइंट फॉर्म के अंदर लिख कर आऊं बजाय कॉपी भरने के, तो उसका एक अलग प्रभाव पड़ता है, एक अलग इफेक्ट पड़ता है। दैट्स वाई आपके जो मार्क्स हैं ना वो थोड़े से इंक्रीज होंगे, यानी कई बार एक्सपेक्टेड मार्क्स से भी आगे आप निकल जाते हो। प्लस अगर कोई ऐसा क्वेश्चन है जिसके अंदर डायग्राम बन रहा है या कोई डेरिवेशन है या फिर कुछ अलग तरीके से अगर आप उसको रिप्रेजेंट कर कर दिखाएं, या फिर ऐसा कह सकता हूं मैं कि अगर आप फ्लो चार्ट के जरिए भी उसको समझाना चाहें तो इससे भी आपके जो मार्क्स होते हैं ना वो थोड़े से इनहेंस हो जाते हैं, यानी आपका स्कोर जो होता है काफी अच्छा हो जाता है। खैर दो चार ही छोटी मोटी बातें थी, वैसे मैं आगे करता रहूंगा, इन बातों को बताता रहूंगा किस तरीके से राइटिंग स्किल्स को इंप्रूव किया जाए। तो यहाँ पर हम लोग आज स्टार्ट करते हैं हमारा building material and construction topic, और इसके अंदर जो सबसे पहला चैप्टर हम लोग कवर करेंगे हमारे मेंस एग्जामिनेशन के लिए, दैट इज cement. ये जो CEMENT वाला चैप्टर है अपने आप में एक बहुत बड़ा चैप्टर है, काफी अच्छा वेटेज रखता है और तकरीबन 50% जो क्वेश्चन होते हैं BMC के वो इसी चैप्टर से फंसते हैं। देखिए CEMENT एक चैप्टर है हमारा और एक होता है हमारा टॉपिक कंक्रीट टेक्नोलॉजी। तो कंक्रीट टेक्नोलॉजी के अंदर भी CEMENT के क्वेश्चन जो होते हैं काफी ज्यादा वेटेज रखते हैं, यानी CEMENT वाला जो क्वेश्चन है वो आपका BMC और कंक्रीट टेक्नोलॉजी दोनों टॉपिक के अंदर कॉमन है। तो कई बार स्टूडेंट जो होते हैं थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्वेश्चन कहां से पूछा गया है। देखिए क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जाए, अगर आपके सारे के सारे कंसेप्ट क्रिस्टल क्लियर हैं तो फर्क नहीं पड़ता कि CEMENT वाला क्वेश्चन आपका BMC से आया है या कंक्रीट टेक्नोलॉजी से आया है, क्योंकि दोनों जगह जो क्वेश्चन आएगा उसमें आपसे CEMENT के एप्लीकेशन यूज वगैरह पूछे जाएंगे, जो कि अपने आप में क्या होते हैं, कॉमन होते हैं। ऐसा नहीं है कि BMC के अंदर CEMENT के अलग यूज हैं और कंक्रीट के अंदर CEMENT के अलग यूज हैं। बेसिकली CEMENT को पढ़ने का पर्पस क्या होता है? बेसिकली CEMENT को पढ़ने का पर्पस ये है कि जिससे हम उससे आगे प्लास्टर वगैरह कर पाएं या कंक्रीट बनाएं। तो कंक्रीट और प्लास्टरिंग दोनों के अंदर CEMENT को हमें यूज करना है एज अ बाइंडिंग मटेरियल। तो इसलिए इस चैप्टर के हमको सारे कंसेप्ट अगर क्लियर होंगे तो क्वेश्चन कहीं से भी कैसा भी क्यों ना पूछ लिया जाए, आप उसका आंसर बखूबी करके आएंगे। तो देखिए CEMENT वाले चैप्टर के अंदर अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे इस चैप्टर को फर्स्ट क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन के सामने है। अब जो पहला क्वेश्चन इस चैप्टर से बन सकता है ना, वो क्या बन सकता है कि define cement and its primary types. देखिए एक बात और मैं आपको बता दूं, मेंस एग्जामिनेशन के अंदर आपको समय कम मिलने वाला है, पक्की बात है, टाइम आपको कम मिलेगा और लिखने के लिए ज्यादा रहेगा। तो ऐसे में एक राइटिंग स्किल इंप्रूव करने का तरीका यह भी हो सकता है कि जो क्वेश्चन हम लोगों के सामने होता है ना, उस क्वेश्चन को आप इंटरप्रेट किस तरीके से कर रहे हो। इंटरप्रेट का मतलब होता है, देखिए अब यहां पर क्वेश्चन लिखा हुआ है define cement and its primary types. दो तरीके हैं क्वेश्चन को इंटरप्रेट करने के, एक तो आप इनके वर्ड्स को पढ़ें, दूसरा इसके सामने क्या मार्किंग लिखी गई है। जो एग्जामिनेशन पेपर होता है ना आपका, उसके आगे क्या लिखा होता है, जो क्वेश्चन वगैरह आते हैं उसके आगे उसकी मार्किंग लिखी होती है कि 5 नंबर का आएगा, 10 नंबर का आएगा, 15 नंबर का आएगा या 20 नंबर का आएगा।
तो अकॉर्डिंग टू मार्क्स आपको क्वेश्चन को इंटरप्रेट करना है। अब देखिए यहां पर लिखा हुआ है डिफाइन CEMENT. अब इस डिफाइन वर्ड का मतलब क्या होता है? डिफाइन वर्ड का मतलब होता है खाली वो आपसे इसका डेफिनेशन पूछने वाला है। लेकिन अगर इसी क्वेश्चन के आगे 10 मार्क्स लिखा है या 15 मार्क्स लिखा है तो आपको काफी ज्यादा डिटेल से CEMENT को यहां पर एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो I think ये बात भी आपको यहां पर समझ में आ गई होगी। अब क्वेश्चन हम लोगों के पास है कि define cement and its primary types. तो CEMENT क्या होता है और क्या इसके प्राइमरी टाइप हैं, ये हमको यहां पर देखने हैं। तो चलिए देखते हैं CEMENT क्या है और क्या इसके प्राइमरी टाइप हैं। देखिए हम सब जानते हैं कि CEMENT जो है ना वो हमारे पास एक तरीके का बाइंडिंग मटेरियल है। अब जो बाइंडिंग मटेरियल होता है, नाम से इसका काम क्लियर हो रहा है। बाइंडिंग मटेरियल मतलब क्या? वो कोई मटेरियल जो अपने आप में एक बाइंडिंग एक्शन देता है। अब बाइंडिंग एक्शन दो तरीके का हो सकता है भाई, एक तो हो सकता है कोहेसिव नेचर का और एक हो सकता है आपका एडेसिव नेचर का। कोहेसिव नेचर का जो बाइंडिंग एक्शन होता है वो सेम मटेरियल के बीच में होगा, और जो एडेसिव नेचर का बाइंडिंग एक्शन होता है वो कोई भी दो डिफरेंट मटेरियल के बीच में हो सकता है। जैसे कि मैं आपको बताऊं, अगर CEMENT और CEMENT पार्टिकल के बीच में एक्शन है यानी बाइंडिंग एक्शन पाया जा रहा है तो इसको आप क्या कहोगे? Cohesive nature. और लेकिन अगर आपका CEMENT पार्टिकल और आपका दूसरा एग्रीगेट, यानी जब आप कंक्रीट बनाओगे तो CEMENT पार्टिकल का एग्रीगेट पार्टिकल के साथ जो बॉन्ड होगा उसको आप क्या कहोगे? Adhesive bond. तो इस तरीके से CEMENT को यहां पर डिफाइन किया गया है। लिखा भी क्या गया है कि CEMENT एक बाइंडिंग मटेरियल है जो क्या करता है, एडेजन और कोहेजन की वजह से आपकी प्रॉपर्टीज को एनहेंस करने का काम करता है। पॉइंट टू बी नोटेड, यहां पर ध्यान देने वाली बात क्या है कि देखिए कोहेसिवनेस और एडहेसिवनेस जो बाइंडिंग एक्शन के रूप में निकल कर आ रहा है CEMENT के अंदर से, वो कब निकल कर आ रहा है? वो तब निकल कर आता है कि जब आप उसके अंदर क्या मिला देते हो, पानी मिला देते हो। यानी जब तक आप पानी नहीं मिलाएंगे तो CEMENT के अंदर ये जो बाइंडिंग एक्शन है ना, ये बाइंडिंग एक्शन निकल कर नहीं आएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि बाइंडिंग एक्शन निकाल कर दे CEMENT आपको, तो बहुत जरूरी हो जाता है कि आप उसके अंदर वाटर मिलाएं। विदाउट वाटर CEMENT अपना प्रॉपर्टी यहां पर शो नहीं करेगा। और कौन सी प्रॉपर्टी की मैंने यहां पर बात की है? यहां पर मैंने एडेजन और कोहेजन प्रॉपर्टी की बात की है। खैर हमको यहां पर नहीं रुकना है और हमें थोड़ा सा इसे ब्रॉड करके लिखना पड़ेगा क्योंकि यहां पर डिफाइन करने के लिए कहा गया है CEMENT को। तो देखिए CEMENT जो होता है ना वो एक ऐसा मटेरियल है कि जो कैलकेरियस और दूसरा है आर्जिलेसियस, यानी कैलकेरियस और आर्जिलेसियस मटेरियल्स को दोनों को अगर आपस में एक डिफिनेटेड कंपाउंड के अंदर मिला दिया जाए और मिलाने के बाद इनको हाई टेम्परेचर पर गर्म किया जाए, यानी कैलकेरियस और आर्जिलेसियस मटेरियल को दोनों को आपने क्या किया, प्री डिटरमाइनेड प्रपोर्शन के अंदर मिलाते हुए हाई टेम्परेचर रेंज, और वो कितनी होनी चाहिए, 1400 से 1500 डिग्री सेंटीग्रेड। तो इतनी हाई टेम्परेचर रेंज पर जब आप इसको गर्म करते हो तो हमको CEMENT क्लिंकर देखने को मिलते हैं। ये जो CEMENT क्लिंकर होते हैं इनको कहा जाता है कोर्स ग्रेन CEMENT, और इन CEMENT क्लिंकर्स के अंदर आपके बोग कंपाउंड बन चुके होते हैं। बोग कंपाउंड क्या होता है? Tri calcium aluminate, di calcium silicate, tri calcium silicate और टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट। और ये जो बोग कंपाउंड होते हैं ये आगे चलकर अपनी डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज को CEMENT के अंदर शो करने वाले हैं। तो ये सारे के सारे कहां बन चुके हैं? CEMENT क्लिंकर्स के अंदर, जिन्हें मैं क्या कह रहा हूं, कोर्स ग्रेन CEMENT. और इसी कोर्स ग्रेन CEMENT को आगे चलकर जब मैं फाइन ग्राइंड करता हूं, यानी पार्टिकल का साइज जब मैं छोटा करूंगा, तो तभी मुझको क्या देखने को मिलेगी, वहां पर एक्चुअल CEMENT देखने को मिलेगी, जो कि हम CEMENT बैग के अंदर पाते हैं।
सो I think इतनी बात आप लोगों के यहाँ पर क्लियर हो गई होगी। इस क्वेश्चन के अंदर पूछा गया था CEMENT के प्राइमरी टाइप्स को, यानी डिफाइन करने के लिए तो कहा ही गया, साथ में पूछा गया कि इसके प्राइमरी टाइप्स को भी हमको क्या करना है, यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। तो प्राइमरी टाइप की यहाँ पर बात हो रही है। अब देखिए स्टूडेंट यहाँ पर कंफ्यूज हो सकते हैं, प्राइमरी टाइप के अंदर वो एक्सप्लेन करने लग जाएंगे हाई एलुमिना CEMENT को, लो हीट CEMENT को, पीपीसी को और आपकी रैपिड हार्डनिंग CEMENT को। इस तरीके से जो भी आपके टाइप्स होते हैं CEMENT के उनको यहाँ पर एक्सप्लेन करने लग जाएंगे, जो कि गलत बात है। भाई यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि प्राइमरी टाइप कौन से हैं। प्राइमरी टाइप का मतलब होता है शुरुआत में, यानी शुरुआत में जो आप क्लासिफिकेशन देने वाले हो CEMENT का वो कौन सा हो सकता है। तो शुरुआती क्लासिफिकेशन जो होता है CEMENT का वो हो सकता है आपका हाइड्रोलिक और नॉन हाइड्रोलिक। ये जो हाइड्रोलिक CEMENT होता है ना, जब आप इसके अंदर वाटर को ऐड करते हो तो वाटर को ऐड करने के बाद इसके अंदर आपकी सेटिंग और हार्डनिंग दोनों प्रॉपर्टीज यहां पर शो होती हैं। That's why इसको क्या कहा जाता है, हाइड्रोलिक CEMENT कहा जाता है। हाइड्रोलिक का सिंपल मीनिंग होता है कि कोई भी ऐसा मटेरियल जो अंडर वाटर भी क्या हो जाए, सेट हो जाए। तो हाइड्रोलिक CEMENT मेरे लिए क्या हो गया, जो सेट भी हो रहा है और हार्ड भी हो रहा है after the addition of water. तो यहां पर नॉन हाइड्रोलिक CEMENT कौन सा होगा, तो नॉन हाइड्रोलिक CEMENT मेरे लिए वो CEMENT है जो आफ्टर एडिशन ऑफ वाटर केवल सेट हो रहा है, हार्ड नहीं हो रहा। हार्ड का मतलब होता है simple gain of strength with time, यानी समय के साथ उसके अंदर कोई स्ट्रेंथ नहीं बन रही है। मैंने क्या बताया, हार्ड नहीं हो रहा है, केवल क्या हो रहा है, सेट हो रहा है। अब सेटिंग क्या चीज होती है, देखिए सेटिंग होता है समय के साथ अगर कोई मटेरियल अपने अंदर प्लास्टिसिटी को लूज करता जा रहा है तो उसको आप क्या कहेंगे, सेटिंग कहेंगे। तो सेट तो हो रहा है लेकिन यहां पर इसके अंदर हार्डनिंग नहीं आ रही। हार्डनिंग का मतलब होता है स्ट्रेंथ नहीं आ रही है। और इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस हो सकता है। सो, पहला क्वेश्चन हम लोगों का यहाँ पर खत्म होता है। तो I think इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं ना, ये आपके शॉर्ट नोट के अंदर फाइव मार्क के अंदर पूछे जा सकते हैं, यानी पांच नंबर के अंदर ये क्वेश्चन आने की संभावना रखता है। तो पहला ही क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पर देखा जो कि क्या था कि define cement and its primary type. Cement को भी हम लोगों ने यहाँ पर डिफाइन किया और इसके प्राइमरी टाइप को भी हम लोगों ने यहाँ पर डिफाइन किया है। नाउ इसी के साथ ये क्वेश्चन जो होता है हमारा कंप्लीट होता है। तो I think आपको समझ में आया होगा कि किस तरीके से हमारी राइटिंग स्किल्स हम लोगों को मेंस एग्जामिनेशन के अंदर रखनी है। खैर कोई बात नहीं, और भी दूसरे बहुत सारे क्वेश्चन होंगे, उनको देखने से, उनको समझने से आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से हमको वहां पर आंसर करके आना है। खैर हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन क्या है उसे हम यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से पढ़ना है कि what are the chief chemical ingredients of cement and write their function also. अब देखिए इस क्वेश्चन को किस तरीके से इंटरप्रेट करना है। खाली अगर आपसे ये पूछा जाता कि what are the chief chemical ingredients of cement, यानी क्वेश्चन अगर आपका यहीं पर खत्म हो जाता तब केवल आप इस टेबल को बनाकर आते, यानी आप जो आंसर करके आते उसके अंदर खाली और खाली ये टेबल ही वहां पर काम आती। लेकिन चूंकि इसके अंदर एक क्लॉज और जोड़ दिया है, वो क्या कि राइट देयर फंक्शन आल्सो, यानी उनके फंक्शंस को भी हमें क्या करना है यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। यानी टेबल तो बनाकर आनी ही है क्योंकि हमको नंबर लेने हैं, थोड़ा सा हमको इंप्रेस करना है एग्जामिनर को इस तरीके से।
और साथ में हर एक चीफ केमिकल इंग्रेडिएंट जो है, ये सारे के सारे इंग्रेडिएंट जो हैं, कंस्टिट्यूएंट जो हैं CEMENT के, उनको मुझे क्या करना है, वन बाय वन एक्सप्लेन भी करके आना है। तो सबसे पहले आप टेबल देख लीजिए। देखिए CEMENT के अंदर जो चीफ केमिकल इंग्रेडिएंट होते हैं, या फिर ऐसा कह लें कि CEMENT के जो कंस्टिट्यूएंट होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। लाइम होता है, सिलिका होता है, एलुमिना होता है, कैल्शियम सल्फेट होता है, आयरन ऑक्साइड है, मैग्नीशिया है, सल्फर है, एल्कलीज हैं। केमिकल फॉर्मूला यहाँ पर लिखा ही गया है, रेंज हमारी कितनी है वो भी हमने यहाँ पर डिफाइन कर रखी है, और एवरेज कितना लेना है वो भी हम लोगों ने यहाँ पर डिफाइन कर रखा है। तो इस तरीके से अगर आप प्राइमरली इस टेबल को अगर बनाकर आ जाते हो तो एग्जामिनर को समझ में आ जाएगा कि आपका जो आंसर है वो किस डायरेक्शन के अंदर जा रहा है। यानी एग्जामिनर को फिर दिमाग थोड़ा कम लगाना पड़ेगा, उससे पहले ही समझ में आ जाएगा कि आप जो अपना आंसर करने वाले हो उसके अंदर आप कौन-कौन से पॉइंट को यहाँ पर रखोगे, तो उसको मार्किंग करने में भी क्या होती है, यहाँ पर आसानी हो जाती है। अब चूंकि कहा गया है हमसे कि उनके फंक्शन को भी समझाना है, यानी उनके फंक्शन को मुझे क्या करना है यहाँ पर एक्सप्लेन करना है, तो दैट्स वाई हम लोग क्या करेंगे, दो दो तीन तीन पॉइंट जो भी इंपॉर्टेंट कंक्रीट पॉइंट बनने वाले हैं उनको पॉइंट फॉर्म के अंदर हम क्या करते जाएंगे, एक्सप्लेन भी करते जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखना चाहेंगे लाइम को। तो लाइम क्या करता है, देखिए लाइम जो होता है ना वो मेन इंग्रेडिएंट होता है CEMENT के अंदर, यानी इंपॉर्टेंट है या फिर आप कह सकते हो मेन इंग्रेडिएंट होता है CEMENT का। तो सबसे पहले आपको इसके अंदर ये लिख कर आना है, यानी ऐसे क्वेश्चंस के अंदर जब आप एक्सप्लेन कर रहे हैं तो हर एक मटेरियल की जो अपनी खासियत होती है तो शुरुआती लाइन के अंदर आप उसको बोल्ड करके लिख कर आए तो एक अलग ही इंप्रेशन पड़ेगा, एग्जामिनर का ध्यान सीधा वहीं पर जाएगा और वो समझ जाएगा कि आप आंसर क्या कर रहे हो। अब देखिए फिर उसके बाद हम लिखेंगे कि जो लाइम होता है ना वो कितनी रेंज के अंदर CEMENT के अंदर मिलाया जाता है, तो रेंज भी हमने यहाँ पर डिफाइन कर दी है 62 से लेकर 67। अब इसके फंक्शन को यहां से हम क्या करेंगे, एक्सप्लेन करना स्टार्ट करेंगे। तो फंक्शन क्या है, अगर 67% से अगर ये ज्यादा ऐड हो जाए CEMENT के अंदर तो क्या शुरू करेगा, डिसइंटीग्रेशन शुरू करता है। और देखिए अगर ये 62% से नीचे हो जाए तो स्ट्रेंथ को कम करेगा और आपकी CEMENT के अंदर क्विक सेटिंग प्रॉपर्टी को इंपार्ट करेगा, यानी सेटिंग बहुत जल्दी करा देगा। अब देखिए कई लोग यहां पर कंफ्यूज होंगे कि क्विक सेटिंग जो होता है सर वो होता है किसके कारण, एलुमिना के कारण, यानी एलुमिना जब आप रेंज से ज्यादा मिला दें तो देखिए एलुमिना जो होता है वो क्विक सेटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन यहां पर हम किसकी बात कर रहे हैं, लाइम की बात कर रहे हैं। तो लाइम अगर 62% से नीचे होगा ना तो ये आपकी सेटिंग जो होगा CEMENT के अंदर उसको बहुत जल्दी करवा देगा, यानी लाइम भी रिस्पॉन्सिबल होता है सेटिंग टाइम को ऊपर नीचे करने के अंदर। तो 67% से ऊपर जाएगा स्ट्रेंथ तो बढ़ेगी लेकिन आपका डिसइंटीग्रेशन होने वाला है उसके अंदर, यानी क्रैक्स फॉर्म होंगे उसके अंदर आगे चलकर। और अगर 62% से नीचे रहेगा तो ये क्या करने वाला है, आपकी सेटिंग बहुत तेज कर देगा, यानी क्विक सेटिंग कर देगा इसके अंदर। सो आई थिंक ये बात आपकी यहाँ पर समझ में आ गई होगी, क्लियर हो गया होगा किस तरीके से हमको यहाँ पर पॉइंट लिख कर आने हैं। नाउ हम चलते हैं आगे की तरफ और अगला देखते हैं कंस्टिट्यूएंट क्या है हम लोगों का, सिलिका। अब सिलिका जो होता है 17 से 25% की रेंज के अंदर मिलाया जाता है और लाइम के बाद दूसरा इंपॉर्टेंट कंस्टिट्यूएंट CEMENT के अंदर जो है वो है सिलिका। अब इस सिलिका का काम क्या होता है, सिलिका का काम होता है स्ट्रेंथ देना। तो स्ट्रेंथ देने का काम किसका था, लाइम का था। लाइम के बारे में एक बात और मैं आपको बता दूं, लाइम जो होता है अगर आप इसे 62 से 67% की रेंज के अंदर मिलाते हो तब तो ये CEMENT के अंदर क्या निकाल कर देगा, साउंडनेस। अदरवाइज क्या निकाल कर देता है, अनसाउंडनेस।
अनसाउंडनेस का मतलब क्या होता है, साउंडनेस का मतलब क्या होता है? खाली सिंपल मीनिंग इससे आप ये समझिए कि कोई एक वॉल्यूम है मेरे पास, अब वॉल्यूम ऐसा है कि अगर ये सूख जाएगा तो सूखने के बाद अगर इसके वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं हो रहा है, यानी इस वॉल्यूम के अंदर कोई भी चेंज नहीं हो रहा सूखने के बाद, तब तो मैं क्या कहूंगा इसको साउंड मटेरियल का वॉल्यूम। लेकिन अगर सूखने के बाद इसका वॉल्यूम चेंज होता है, जनरली श्रिंक करता है कोई भी मटेरियल, यानी कोई भी मटेरियल है सूखने के बाद वो क्या करता है, जनरली श्रिंक करता है। एक्सपेंड तो बहुत कम मटेरियल है जो दुनिया के अंदर सूखने के बाद करते हैं। जब ये मटेरियल सूख जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है श्रिंक करेगा, यानी वॉल्यूम चेंज हो रहा है, और जब वॉल्यूम चेंज होगा तो इसके अंदर क्या डेवलप हो जाएंगे, क्रैक डेवलप हो जाएंगे। तो इसे हम क्या कहते हैं यहाँ पर, अनसाउंडनेस कहते हैं। तो अगर आप बासठ से सड़सठ परसेंट की रेंज में स्लाइम को मिला दे रहे हो तो क्या निकाल कर देगा ये साउंडनेस, अदरवाइज क्या निकाल कर देगा अनसाउंडनेस। और ये अनसाउंडनेस आगे चलकर क्या कॉज करेगी, आपकी डिसइंटीग्रेशन को कॉज करेगी। अब देखिए हम बात कर रहे हैं सिलिका की, और सिलिका मैंने बताया आपको कि ये क्या करता है, ये CEMENT के अंदर स्ट्रेंथ को इंपार्ट करता है। लेकिन देखिए एक बात और है इसकी कि जब आप इसको रेंज से ज्यादा मिला दोगे तो नो डाउट आपकी स्ट्रेंथ बहुत बढ़ जाएगी, लेकिन पक्की बात है कि आपकी जो CEMENT है ना, उस CEMENT का सेटिंग टाइम जो होगा वो रिटार्ड हो जाएगा। यानी जो CEMENT आपकी आधे घंटे के अंदर फ्लैश सेट हो जानी थी, यानी सेटिंग 30 मिनट के बाद आ जानी थी, वही सेटिंग आगे चलकर आपको एक घंटे में या डेढ़ घंटे के अंदर मिलेगी। यानी आपका कंस्ट्रक्शन जो होगा ना वो डिले हो जाएगा थोड़ा सा, यानी कंस्ट्रक्शन जो आपका ड्यूरेशन है वो थोड़ा सा इंक्रीज होगा यहाँ पर। दैट्स वाई इनडायरेक्ट कॉस्ट आपके इंक्रीज यहाँ पर हो जाएंगे, तो ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। प्लस अब अगर ये 17% से नीचे रहती है तो ये CEMENT के अंदर क्या कर देगी, स्ट्रेंथ को कम कर देगी। तो आई थिंक आपने यहाँ पर अभी तक लाइम के अंदर सिलिका के अंदर एक बात नोट की होगी, वो क्या कि लाइम और सिलिका क्या करते हैं, आपकी CEMENT का जो सेटिंग टाइम है उस सेटिंग टाइम को बैलेंस रखने में अपनी इंपॉर्टेंस देते हैं। यानी अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि बताओ भाई ऐसे कौन-कौन से दो कंपाउंड हैं जिनके कारण CEMENT का जो सेटिंग टाइम है वो खासकर बहुत ज़्यादा अफेक्टेड होता है, तो वो कौन-कौन सा है हमारे, एक तो लाइम आया और दूसरा आया सिलिका। यानी लाइम और सिलिका के परसेंटेज में अगर आप थोड़ा सा भी घटत या बढ़त करते हो, यानी इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट करते हो, तो इससे आपका जो CEMENT का सेटिंग टाइम है उसके अंदर भी कई बार कमी या फिर कभी बढ़ोतरी होती है। तो ये बात भी आपको यहाँ पर याद रखनी है। फिर है एलुमिना। तो एलुमिना के अंदर हम क्या एक्सप्लेन कर सकते हैं कि एलुमिना जो होता है ये क्विक सेटिंग प्रॉपर्टी को इंपार्ट करता है CEMENT के अंदर। सबसे पहले हमको क्या करना है, इस पॉइंट को लिख कर आना है, दैट्स वाई. इसके बाद अब जो हमारा अगला पॉइंट बन सकता है वो क्या कि एलुमिना जो होता है CEMENT के अंदर एक तरीके से फ्लक्स की तरह काम करता है। अब फ्लक्स का मतलब क्या होता है, कोई हेल्पर, यानी कोई तरीके की हेल्प देना। और क्या हेल्प देता है ये कि कम टेम्परेचर पर आपके CEMENT क्लिंकर्स को क्या करेगा, ये फॉर्म करेगा। अब देखिए कम टेम्परेचर पर CEMENT क्लिंकर्स को फॉर्म करने का मतलब क्या होता है, सिंपल सा क्या कि जो हमारा बर्निंग टेम्परेचर है CEMENT को मैन्युफैक्चर करने के लिए वो क्या होता है, 1400 से 1500 डिग्री सेंटीग्रेड। अगर ये एलुमिना हमने ना मिलाया होता तो पक्की बात है कि ये जो हमारा बर्निंग टेम्परेचर है ये होता 3000 से 4000 डिग्री सेंटीग्रेड पर। चूंकि एलुमिना मिला दिया है तो ये एलुमिना क्या करता है, इस क्लिंकरिंग टेम्परेचर को कम करने का काम करता है। और इसलिए हम क्या कह रहे हैं कि एक फ्लक्स की तरह, एक हेल्पर की तरह ये CEMENT के अंदर काम करता है। रेंज से ज्यादा मिलाओगे तो क्विक सेटिंग प्रॉपर्टी इंपार्ट करेगा, साथ में जो CEMENT है उसको क्या कर देगा, वीक कर देगा। तो ये कुछ प्रॉपर्टियां यहां पर किसकी होंगी, एलुमिना की होंगी।
इसके बाद आता है हमारा कैल्शियम सल्फेट। अब देखिए कैल्शियम सल्फेट का सीधा सीधा मतलब CEMENT के अंदर होता है जिप्सम, ठीक है। अब ये जो जिप्सम होता है ना, इसको आप CEMENT के अंदर एज अ रिटार्डर काम में लेते हो। अब रिटार्डर को काम में क्यों ले रहे हैं? अगर आपने इस जिप्सम को CEMENT के अंदर नहीं मिलाया तो जिप्सम ना होने के कारण CEMENT जो होगा वो अंडर फाइव मिनट क्या कर जाएगा, सेट कर जाएगा। तो इस सेटिंग से बचने के लिए कि यानी आपको जब आप काम कर रहे हो CEMENT को लेकर, यानी कोई प्लास्टर कर रहे हो या फिर कंक्रीट बना रहे हो, तो आपको एक टाइम मार्जिन अवेलेबल रहे। इस टाइम मार्जिन को क्रिएट करने के लिए आपने क्या किया, इसके अंदर रिटार्डर को मिला दिया। ये रिटार्डर क्या करता है, आपका जो सेटिंग टाइम पांच मिनट पे था उसको खींच कर कहां ले जाता है, तीस मिनट पर लेकर चला जाता है। तो इसका काफी ज्यादा रोल है CEMENT के अंदर। तो ये बात हम इसके अंदर यहां पर लिख सकते हैं। फिर आयरन ऑक्साइड के बारे में पूछ रहे हैं, तो आयरन ऑक्साइड जो होता है ये क्या करेगा, CEMENT के अंदर कलर को इंपार्ट करेगा, साथ में हार्डनेस को इंपार्ट करेगा, साथ में स्ट्रेंथ को इंपार्ट करेगा। तो ये इसकी कुछ यहाँ पर प्रॉपर्टी है। फिर हम लिखकर आ सकते हैं कि CEMENT के अंदर जो ग्रे कलर होता है वो किसके कारण हो सकता है, आयरन ऑक्साइड के कारण। लेकिन खुद जो आयरन ऑक्साइड होता है वो अपने आप में कैसा होता है, रेड कलर का होता है, यानी रेडिश टिंज CEMENT के अंदर इंपार्ट करता है। लेकिन ये बात भी सही है कि जो ग्रे कलर होता है CEMENT के अंदर वो किसके कारण होता है, हमारा आयरन ऑक्साइड के कारण होता है। नेक्स्ट चलते हैं फिर हम लोग मैग्नीशिया के ऊपर। अब देखिए मैग्नीशिया क्या कर रहा है, मैग्नीशिया क्या करता है, ये भी हमको साउंडनेस देने का काम करता है। यानी CEMENT के अंदर साउंडनेस एक तो किसने दी है, लाइम ने। उसके बाद अगर कोई साउंडनेस निकाल कर देता है, साउंडनेस का मतलब होता है वॉल्यूम में चेंज ना होने देना, तो CEMENT का वॉल्यूम चेंज ना हो आफ्टर सेटिंग एंड ड्राइंग, तो इसके लिए हम लोग क्या ऐड करते हैं, लाइम को, मैग्नीशिया को और सल्फर को उनकी रेंज के अंदर। यानी तीन कंस्टिट्यूएंट हम लोगों के पास ऐसे अवेलेबल हैं जो CEMENT के अंदर क्या निकाल कर देंगे, साउंडनेस निकाल कर देंगे। लाइम तो हम पढ़ चुके हैं, मैग्नीशिया हम पढ़ रहे हैं, सल्फर अभी थोड़ी देर बाद पढ़ेंगे। अगर मैग्नीशिया रेंज के अंदर है तो ये क्या देता है, साउंडनेस देता है और साथ में हार्डनेस भी देता है और साथ में कलर भी देता है। अब चूंकि कलर की बात आ रही है तो कलर कौन सा देता है, तो ये कलर निकाल कर देता है येलो, यानी पीला कलर जो होता है, येलो कलर जो होता है, येलो टिंज जो होता है CEMENT के अंदर, वो किसके कारण है आपका, मैग्नीशिया के कारण होता है। अब रेंज को अगर आपने क्रॉस कर दिया मैग्नीशिया की, तो ये CEMENT को क्या कर देगा, अनसाउंड कर देगा। तो ये बातें हम इसके अंदर यहां पर लिख सकते हैं। फिर हम लोगों के पास है सल्फर। अब सल्फर क्या है, मैंने बताया था, अगर आप रेंज के अंदर मिलाते हो, यानी वर्किंग रेंज के अंदर इसको मिलाया गया है, तो ये क्या करता है, साउंड CEMENT को मैन्युफैक्चर करवाता है। लेकिन अगर रेंज से ज्यादा है तो ये क्या कर देगा, यहां पर अनसाउंडनेस कॉज कर देगा। अब देखिए आंसर करते समय यहीं पर, ठीक यहीं पर हम एक यहां पर नोट मेंशन कर सकते हैं, और नोट क्या होगा कि जो आपकी लाइम है और मैग्नीशिया है, इसके कारण जो अनसाउंडनेस है इनको डिटरमाइन किया जा सकता है by the help of test. लेकिन ये जो सल्फर है ना, इस सल्फर के कारण जो भी आपकी अनसाउंडनेस आ रही है उसको डिटरमाइन करने के लिए या उसको निकालने के लिए अभी तक हमारे पास कोई टेस्ट अवेलेबल नहीं है। अब देखिए जनरली लाइम और मैग्नीशिया के कारण जो अनसाउंडनेस होता है इसको निकालने के लिए, इसको डिटरमाइन करने के लिए आप जानते हो ली चैटेलियर और ऑटोक्लेव डिवाइस हम लोगों के पास अवेलेबल होती है। अगर इतनी जानकारी भी आप यहाँ पर नोट के अंदर मेंशन करके लिख के आएंगे तो पक्की बात है मार्क्स थोड़े आपके एनहेंस होंगे, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन कम से कम बीस या पच्चीस नंबर के अंदर आने की पूरी पूरी संभावना रखता है।
लास्ट में हम लोगों के पास है एल्कलीज। तो एल्कलीज जो होता है वो बहुत ही कम मात्रा के अंदर CEMENT के अंदर मिलाया जाता है, यानी स्मॉल अमाउंट के अंदर आप क्या करते हो, उसको ऐड करते हो CEMENT के अंदर। अब देखिए एल्कलीज जो होता है ना, अपने आप में एक ऐसा मटेरियल है कि जो बर्निंग के समय एज अ फ्यूल काम करता है, लेकिन अगर रेंज से ज्यादा होगा तो पक्की बात है आगे चलकर ये एफ्लोरोसेंस कॉज करेगा। अब एफ्लोरोसेंस क्या है, अब एक और नोट लिखने के लिए हमको यहाँ पर मिल गया, एफ्लोरोसेंस कुछ भी नहीं है। समझिए इस बात को कि एफ्लोरोसेंस जो होता है ना वो क्या चीज है, जब CEMENT के अंदर आपने इन एल्कलीज को ऐड किया और इनकी रेंज ज्यादा हो गई तो CEMENT के अंदर जब आप पानी मिलाओगे तो पानी मिलाने के बाद जब CEMENT सूख जाता है ना, तो CEMENT के सूखने के बाद जो उसका एक्सटर्नल सरफेस होता है उसके ऊपर जो व्हाइटिश और ग्रेइश स्पॉट होते हैं ना, इसको ही अपन क्या कहते हैं, एफ्लोरोसेंस कहते हैं। अब ये एफ्लोरोसेंस का पूरा मैकेनिज्म क्या है इसको भी समझ लीजिए, कुछ नहीं होता। ये जो एल्कलीज होते हैं ये सॉल्ट फॉर्म के अंदर CEMENT के अंदर घुले होते हैं, यानी सॉल्युबल नेचर के होते हैं। जब पानी आपने मिलाया तो वाटर के अंदर क्या हो गए, सॉल्युबल थे, यानी पानी के अंदर घुल गए। जब CEMENT सूख गया ना तो वाटर क्या करता है, इवेपोरेट करता है बाहर की तरफ। पानी तो बाहर की तरफ इवेपोरेट कर गया due to action of sunlight and atmospheric wind, यानी आपके एटमॉस्फेयर के अंदर जो विंड का सर्कुलेशन था और आपकी जो सनलाइट की, वो सनलाइट और विंड का सर्कुलेशन जब इस सरफेस के ऊपर हुआ तो इसके कारण क्या हुआ, ये थोड़ी सी हार्ड हुई और हार्ड होने के बाद यहाँ से जो मॉइस्चर था ना वो मॉइस्चर बाहर की तरफ एक्सट्रैक्ट आउट हो गया। तो मॉइस्चर तो बाहर निकल गया, लेकिन जो सॉल्ट थे जो इस मॉइस्चर कंटेंट के अंदर थे यानी इस वाटर के अंदर थे वो सरफेस के ऊपर आ गए। भाई ये तो बाहर नहीं निकल पाएंगे ना, तो ये जब सॉल्ट इस सरफेस के ऊपर आ जाते हैं तो व्हाइटिश और ग्रेइश स्पॉट बना देते हैं और इसी को अपन क्या कहते हैं, फ्लोरोसेंस कहते हैं। तो यहाँ पर आकर हमारे सारे के सारे कंस्टिट्यूएंट एंड होते हैं। क्वेश्चन हम लोगों का क्या था, क्वेश्चन हम लोगों का था कि जितने भी चीफ केमिकल इंग्रेडिएंट हैं यानी CEMENT को बनाने के लिए जो भी इंपॉर्टेंट कंपोजिशन हो सकता है, कंस्टिट्यूएंट हो सकते हैं, उनको मुझे यहाँ पर क्या करना है, डिफाइन करना है और फिर उनके फंक्शंस को भी मुझे क्या करना है, यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। लाइम के अंदर हमने पढ़ा, सिलिका पढ़ा हमने, फिर उसके बाद हमने एल्यूमिना को डिफाइन किया, उसके बाद फिर हम लोगों ने कैल्शियम सल्फेट, आयरन ऑक्साइड को डिफाइन किया, मैग्नीशिया और सल्फर को डिफाइन किया, एक नोट भी मैंने आपको बताया था। लास्ट में एल्कलीज और फ्लोरोसेंस की प्रॉब्लम भी हम लोगों ने यहाँ पर देखी। तो I think अगर ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जाए 20 मार्क्स के अंदर या 25 मार्क्स के अंदर, तो इतनी लेंथ जो होगी मोर देन सफिशियंट है, यानी आंसर करते समय अगर आप इससे ज़्यादा लेंथ लिखेंगे तो वो अननेसेसरी है, यानी कोई जरूरत नहीं है उसकी, जितनी लेंथ काफ़ी रहेगी अगर 25 मार्क्स या 20 मार्क्स के अंदर ये क्वेश्चन आता है। और ऐसा क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांस भी रखता है क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। और हमने किस तरीके से आंसर लिखा वो भी आपने यहाँ पर देखा, सारे आंसर को हमने यहाँ पॉइंट फॉर्म के अंदर सिचुएट किया है, यानी हमने कॉपी नहीं भरी है, हमने क्या किया, पॉइंट फॉर्म के अंदर हर एक कंस्टिट्यूएंट के फंक्शन को यहाँ पर सेपरेटली डिफाइन किया है। तो जितने भी आपके ऐसे क्वेश्चन हैं उन सब का आंसर आप इसी तरीके से कीजिए। तो इस तरीके से जो आपका आंसर बनेगा वो लेंदी भी नहीं होगा और वो कम भी नहीं रहेगा, यानी जितनी इंपॉर्टेंट आपकी इंफॉर्मेशन होगी वो सारी की सारी आपके आंसर के अंदर रहेगी।
खैर हम चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ और एक छोटा सा क्वेश्चन हम लोग यहाँ देख लेते हैं कि साउंडनेस से हम लोग क्या समझते हैं। मैंने बताया आपको साउंडनेस का मतलब क्या है। अगर कोई मटेरियल, कोई मटेरियल है जो हार्ड हो जाए यानी सेट हो जाए यानी सूख जाए, सिंपल मीनिंग क्या, कोई मटेरियल जब सूख जाएगा ड्राई हो जाएगा, तो ड्राई होने के बाद अगर उसका वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है तब मैं क्या कहूंगा, उस मटेरियल को साउंड मटेरियल कहूंगा। लेकिन अगर वॉल्यूम चेंज हो जाएगा तो उस मटेरियल को मैं क्या कहूंगा, अनसाउंड मटेरियल कहूंगा। और जब वॉल्यूम चेंज होगा तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कुछ क्रैक्स फॉर्म हो जाएंगे और इसके कारण ही मुझको आगे चलकर क्या देखने वाला है, इसके कारण मुझे आगे चलकर डिसइंटीग्रेशन दिखने वाला है। ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं कि देखिए क्वेश्चन क्या है हम लोगों का कि explain briefly the Bogues compound and their properties in the cement. यानी बोग्स कंपाउंड को एक्सप्लेन करने के लिए कहा गया है और इनकी प्रॉपर्टीज CEMENT के अंदर जो होती हैं उन्हें भी यहाँ पर एक्सप्लेन करने के लिए कहा गया है। तो किस तरीके से हमें आंसर करना है उसको हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो सबसे पहले किस तरीके से बोग्स कंपाउंड का फॉर्मेशन होता है CEMENT के अंदर, उसे हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट पैराग्राफ के अंदर डिफाइन करना पड़ेगा। और फर्स्ट पैराग्राफ के अंदर मैंने क्या लिखा है कि बोग्स कंपाउंड जो होते हैं किस तरीके से CEMENT के अंदर फॉर्म होते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि जब CEMENT के अंदर क्लिंकर्स का फॉर्मेशन होता है, क्लिंकर्स का फॉर्मेशन कैसे हो रहा था, कैलकेरियस और आर्जिलीसियस मटेरियल। अब कैलकेरियस मटेरियल कौन सा होता है, वो सभी मटेरियल जिसके अंदर लाइम के कंपाउंड है, और आर्जिलेसियस मटेरियल कौन सा होता है, वो सभी कंपाउंड जिसके अंदर क्ले के कंपाउंड हैं। यानी आर्जिलेसियस मटेरियल वो सभी मटेरियल जिसके अंदर क्ले के कंपाउंड अवेलेबल हैं। दोनों को जब आपने एक डेफिनेटेड प्रपोर्शन के अंदर काम में लिया और इनको हाई टेम्परेचर रेंज 1400 से 1500 डिग्री सेंटीग्रेड पर बर्न किया, तो बर्न करने के बाद वहां पर आपके पास कुछ मोटे-मोटे पार्टिकल्स आउटलेट पर आपको मिलते हैं, जिन्हें आप क्या कहते हो, CEMENT क्लिंकर या फिर कोर्स ग्रेन CEMENT. तो उन्हीं CEMENT क्लिंकर्स के अंदर ये सारे के सारे बोग्स कंपाउंड जो होते हैं बन चुके होते हैं। अब देखिए बोग्स कंपाउंड जो है वो बन तो चुके हैं, लेकिन ये मुझे कैसे पता लगेगा कि वो अपनी प्रॉपर्टी निकाल कर दे रहे हैं या नहीं दे रहे। यानी इन बोग्स कंपाउंड के कारण ही CEMENT के अंदर सेटिंग और स्ट्रेंथ का फॉर्मेशन होने वाला है। लेकिन जब तक मैं पानी को ऐड नहीं करूंगा, और उससे भी पहले जरूरी है कि इन CEMENT क्लिंकर्स को फाइन ग्राइंड किया जाए। फाइन ग्राइंड क्यों किया जाता है? फाइन ग्राइंड करने से आपके पार्टिकल का साइज हो जाएगा छोटा, और जब पार्टिकल का साइज हो गया है छोटा तो इसका सरफेस एरिया बढ़ चुका है, और जब सरफेस एरिया बढ़ चुका है तो पक्की बात है जब आप वाटर को ऐड करेंगे तो मॉइस्चर कंटेंट ज्यादा सरफेस को कवर करेगा, और जितनी ज्यादा सरफेस को ये कवर करेगा तो हाइड्रेशन जो प्रोसेस है, जो कि केमिकल प्रोसेस है एक्सोथर्मिक नेचर की, जिसके अंदर हीट बाहर निकलता है, और इस हाइड्रेशन प्रोसेस के जरिए ही आपकी CEMENT के अंदर स्ट्रेंथ का फॉर्मेशन होता है, तो ये हाइड्रेशन प्रोसेस भी उतने अच्छी तरीके से यहाँ पर हो पाएगी। तो ये सारी की सारी बातें फर्स्ट पैराग्राफ के अंदर हमको यहाँ पर लिख कर आनी है कि आपके जो क्लिंकर्स हैं उन्हीं के अंदर बोग्स कंपाउंड बन चुके हैं। जब CEMENT को फाइन ग्राइंड किया जाएगा, जब उसके अंदर वाटर को ऐड किया जाएगा, तब ये सारे के सारे Bogues compound day by day अपनी प्रॉपर्टीज को उसके अंदर शो करेंगे।
तो यहाँ पर लिखा गया है, ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, द फॉर्मेशन, फॉर्मेशन जो है इनका साइमल्टेनियसली नहीं होता है, यानी जितने भी आपके बॉक्स कंपाउंड हैं वो एक साथ कभी भी नहीं बनते हैं। और ये क्या लिखा गया है यहाँ पर कि so the order of formation given below, यानी इनके बनने का जो फॉर्मेशन का, यानी फॉर्मेशन का जो सीरियल है, फॉर्मेशन का जो ऑर्डर है वो यहाँ पर लिखा गया है। देखिए फॉर्मेशन का ऑर्डर और उनकी प्रॉपर्टी देने का ऑर्डर दोनों अलग-अलग बातें हैं। यहां पर हम देख रहे हैं इनके फॉर्मेशन का ऑर्डर, यानी सबसे पहले कौन बनेगा उसके बाद कौन बनेगा, किसके अंदर, क्लिंकर के अंदर। यानी दो अलग-अलग बातें हैं, यहां पर ये आपको कंफ्यूज कर सकती हैं, तो ये हमें यहां पर समझ में आनी चाहिए। एक बात तो मैं कह रहा हूं कि before the adding of water, और एक बात मैं कह रहा हूं after the adding of water. तो before the adding of water यानी पानी मिलाने से पहले जो इनके फॉर्मेशन का सीरियल रहेगा, जो इनके फॉर्मेशन का ऑर्डर रहेगा वो क्या रहेगा, वो ये वाला रहेगा। और पानी मिलाने से पहले की बात यानी मैं किसके अंदर कर रहा हूं, क्लिंकर के अंदर कर रहा हूं, यानी इनके फॉर्मेशन का मैं यहां पर ऑर्डर चेक कर रहा हूं। और फिर मैंने एक बात और की कि इनकी प्रॉपर्टीज का ऑर्डर, यानी प्रॉपर्टी देने का ऑर्डर क्या होगा, तो ये बात कर रहा हूं after the addition of water, यानी पानी मिलाने के बाद इनकी प्रॉपर्टी देने का ऑर्डर क्या होगा, तो उसे हम आगे चलकर पढ़ेंगे, लेकिन हाल फिलहाल अभी हम इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले पानी मिलाने से पहले यानी CEMENT क्लिंकर के अंदर जो सबसे पहले फॉर्मेशन होता है वो किसका होता है, सी फोर ए एफ का। और सी फोर ए एफ का नाम क्या होता है यहाँ पर, टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट। सी थ्री हमारे पास ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट है, डाई कैल्शियम सिलिकेट है, और सबसे लास्ट के अंदर जो CEMENT क्लिंकर के अंदर बनता है वो क्या बनता है, सी थ्री एस बनता है। तो ये तो हमने ऑर्डर देखा है before the adding of water into the cement, लेकिन अब हम यहां पर देखने वाले हैं कि after the addition of water property देने का क्या यहां पर सीरियल होता है या प्रॉपर्टी देने का क्या ऑर्डर यहां पर होता है। तो बिल्कुल उसी तरीके से मैंने यहां पर इन चार बॉक्स कंपाउंड को वन बाई वन करके यहां पर लिखा है। अब देखिए आप, सबसे पहले लिखा गया है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट यानी सी थ्री ए, यानी जब CEMENT के अंदर पानी को मिलाया जाता है तो सबसे पहले जो अपनी प्रॉपर्टी शो करता है वो कौन सा वो कंपाउंड होता है हमारे पास, सी थ्री ए होता है। केमिकल नेम भी लिखा गया है, स्लाइट है, और इसकी रेंज क्या होती है, चार से चौदह परसेंट है। अगर इस तरीके से आप यहाँ पर लिखकर आएंगे तो थोड़ा सा इंप्रेशन जो होगा अच्छा पड़ेगा, आपका क्वेश्चन जो होगा वो अलग ही लगेगा एकदम बिल्कुल, आंसर जो होगा सॉल्यूशन वो यूनिक प्रोफाइल लगेगा आपका। फिर फेलाइट है, एलाइट है, बेलाइट है, और उनके करस्पॉन्ड जो उनके नाम है वो भी मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं। सेकंड नंबर पर आपका बनेगा C four A F, third number पर सी थ्री एस है और लास्ट में सी टू एस है। तो ये फॉर्मेशन है after the addition of water. अब प्रॉपर्टीज की बात करें तो किस तरीके से एक्सप्लेन करेंगे, वन बाय वन करते चलेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे सी थ्री ए की। तो सी थ्री हम जानते हैं कि after the addition of water under twenty four hours जो सबसे पहले वो कंपाउंड अपनी प्रॉपर्टी शो करता है CEMENT के अंदर वो कौन होता है, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट। चार से चौदह परसेंट बाई वेट है और सबसे पहले रिएक्ट करता है, सबसे पहले क्या करेगा, अपनी प्रॉपर्टी को शो करेगा और सबसे ज्यादा हीट ऑफ हाइड्रेशन को भी लिबरेट आउट करता है।
दैट्स वाई ये क्या करने वाला है यहाँ पर, फ्लैश सेट को लीड करेगा। फ्लैश सेट का मतलब होता है जो सबसे पहले सेटिंग होती है, यानी जीरो से वन। अगर स्केल के ऊपर हम देखना चाहें तो जीरो से वन, इसे हम क्या कहेंगे, फ्लैश सेट कहेंगे। तो फ्लैश सेट प्रॉपर्टी भी सी थ्री इंपार्ट करता है। क्योंकि सबसे ज्यादा आपकी हीट ऑफ हाइड्रेशन ये लिबरेट कर रहा है, दैट्स वाई ये क्या करता है, वॉल्यूम चेंज को भी लीड करता है। और इसी की वजह से इसके अंदर क्या पाई जाती है, श्रिंकेज की प्रॉब्लम भी पाई जाती है। अब एक बात और हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो मोस्ट अनडिजायरेबल प्रॉपर्टियां होती हैं, अब मोस्ट अनडिजायरेबल प्रॉपर्टी के अंदर खाली आपकी क्या आती है, श्रिंकेज। क्यों? श्रिंकेज के अंदर क्या बनते हैं, क्रैक बनते हैं। तो ये भी किसके कारण होता है आपका, सी थ्री ए के कारण होता है। वो लिखा भी गया है आगे कि रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, फॉर्मेशन ऑफ क्रैक्स के लिए। अब देखिए नेक्स्ट आगे हम क्या लिख सकते हैं कि कितना amount of heat of hydration ये बाहर की तरफ लिबरेट आउट करता है। अब ये हीट ऑफ हाइड्रेशन बाहर क्यों निकल रही है, तो पहले इसको भी जान लीजिए। जब CEMENT के अंदर आपने वाटर ऐड किया तो यहाँ पर एक केमिकल रिएक्शन शुरू होता है बिटवीन CEMENT एंड वाटर। अभी जो केमिकल रिएक्शन होता है एक्सोथर्मिक नेचर है। एक्सोथर्मिक नेचर का मतलब हीट बाहर निकलता है, और जो हीट बाहर निकल रहा है इस केमिकल रिएक्शन में, वाटर और CEMENT के बीच में जो केमिकल रिएक्शन है, इसमें से जो हीट बाहर निकल रहा है इसे हम क्या कहते हैं, हीट ऑफ हाइड्रेशन कहते हैं। तो अगर तीन दिनों पर मैं चेक करूं तो ये 210 कैलोरी पर ग्राम के बराबर हीट ऑफ हाइड्रेशन बाहर की तरफ लिबरेट आउट करता है। And if I check at 90 days, यानी 90 दिनों के ऊपर अगर मैं इसको चेक करना चाहूं तो 310 कैलोरी पर ग्राम हीट को क्या करता है, ये बाहर की तरफ लिबरेट आउट करता है। तो ये बात भी यहां पर हमारे पास क्लियर होती है। फिर नेक्स्ट अगला हमारा बोक कंपाउंड कौन सा है, टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरेट। देखिए सेम यहां पर इसका नाम लिखेंगे हम लोग, फिर ये लिखेंगे इसके अंदर कि कब ये अपनी प्रॉपर्टी देना स्टार्ट करता है। तो अंडर द 24 आवर्स, यानी जब आपने CEMENT के अंदर वाटर को ऐड किया 24 घंटे के भीतर ये अपनी प्रॉपर्टी शो करता है। अब 24 घंटे के अंदर ये सी थ्री ने अपनी प्रॉपर्टी शो करी थी, तो मैं आपको ये बता दूं सबसे पहले सी थ्री अपनी प्रॉपर्टी शो करेगा 24 घंटे के अंदर, देन आफ्टर इट आपका सी फोर ए एफ जो होगा वो सी थ्री ए के बाद अपनी प्रॉपर्टी देना स्टार्ट करेगा। रेंज क्या है इसकी, 10 से 18% बाई वेट जो होती है। अब इसमें क्या होता है कि पुअरेस्ट सीमेंटिंग प्रॉपर्टी होती है, यानी इसका कोई इंजीनियरिंग यूज नहीं होता है। लेकिन मैं आपको बता दूं ये बात तो सब लिख कर आएंगे, यानी ये बात तो बहुत कॉमन है, सारे के सारे कैंडिडेट जो होंगे वो अपनी कॉपी के अंदर ये लिख कर आएंगे कि इसके पास कोई सीमेंटिंग प्रॉपर्टी नहीं होती है, यानी नो इंजीनियरिंग सिग्निफिकेंस है। लेकिन आप क्या ऐसा लिख कर आए जिससे आपका आंसर जो है वो दूसरों से हटकर बने, यानी एक यूनिक प्रोफाइल का क्वेश्चन बने। तो आप लिख कर आएंगे यहाँ पर कि भले इसके पास कोई इंजीनियरिंग प्रॉपर्टी नहीं है, लेकिन जब सी फोर ए एफ आपका जिप्सम के साथ रिएक्शन करता है तो आगे चलकर एक नया केमिकल कंपाउंड ये फॉर्म करता है जिसका नाम क्या है, कैल्शियम सल्फोफेरेट। ये जो कैल्शियम सल्फोफेरेट होता है ना, ये क्या करता है, आपकी रेट ऑफ हाइड्रेशन को एक्सेलरेट कर देता है। जब रेट ऑफ हाइड्रेशन एक्सेलरेट होगा तो CEMENT की सेटिंग जो होगी ना वो और भी जल्दी हो जाएगी, और जो उसके अंदर स्ट्रेंथ का फॉर्मेशन है ये भी बहुत जल्दी होगा। तो आई थिंक ये बात भी आपको यहाँ पर समझ में आ गई होगी। यानी जो इंपॉर्टेंट क्लूज हैं, की फैक्टर्स हैं, जब तक आप इनको क्वेश्चन के अंदर नहीं लिख कर आओगे, सॉल्यूशन के अंदर नहीं लिख कर आओगे, तो पक्की बात है अदर कैंडिडेट के कंपैरिजन में आप मार्क्स को ऑब्टेन नहीं कर पाओगे। हम जानते हैं आज कंपटीशन बहुत ज्यादा है, हर एक कैंडिडेट के पास नॉलेज है, लेकिन आपके पास ऐसी कौन सी यूनिक नॉलेज है जो आपको अदर कैंडिडेट से अलग और इंप्रेसिव बनाती है, तो वो सारी की सारी बातें आपके सॉल्यूशन के अंदर यहाँ होनी चाहिए।
फिर लास्ट के अंदर लिखा गया है कि जो इसका हीट ऑफ हाइड्रेशन है वो लगभग वन थर्ड होता है, किसके बराबर, heat of hydration of C three A. C three का मतलब होता है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट, यानी ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट का जो हीट ऑफ हाइड्रेशन है जस्ट इसका one third heat of hydration होता है। कितना, तीन दिनों पर सत्तर कैलोरी पर ग्राम और नब्बे दिनों के ऊपर सौ कैलोरी पर ग्राम। तो इतनी सारी बातें हम यहाँ पर लिखकर आ सकते हैं। फिर हम लिख देंगे ट्राई कैल्शियम सिलिकेट को। ट्राई कैल्शियम सिलिकेट लिखने का वही तरीका, सबसे पहले इसका केमिकल नेम होगा। केमिकल नेम होने के बाद फिर इसके बाद हम देखेंगे कि इसका परसेंटेज कितना होता है, तो कितना परसेंटेज है, पैंतालीस से पैंसठ परसेंट है। फिर हम देखेंगे कितने टाइम बाद ये अपनी प्रॉपर्टी देना स्टार्ट करेगा, तो within a week after addition of water, यानी CEMENT के अंदर जब आप वाटर मिलाते हो तो एक हफ्ते के अंदर लगभग ये अपनी प्रॉपर्टी देना स्टार्ट करता है। पार्टिकल साइज जो होते हैं वो चारों के चारों बॉक्स कंपाउंड के अंदर सबसे छोटे होते हैं। अब सबसे छोटे पार्टिकल हैं इसलिए इनका सरफेस एरिया भी क्या होता है, बहुत ज्यादा होता है। दैट्स वाई क्या करता है, ये अर्ली स्ट्रेंथ डेवलपमेंट को लीड करता है। यानी इसका जो हाइड्रेशन है ना टोटल, देखिए इसका हीट ऑफ हाइड्रेशन क्या लिखा गया है, is much more, is much more. हमने लिखा था हीट ऑफ हाइड्रेशन मैक्सिमम किसका, सी थ्री ए का, लेकिन यहां पर कौन सी हीट ऑफ हाइड्रेशन की बात हो रही है, टोटल हीट ऑफ हाइड्रेशन की। तो टोटल हीट ऑफ हाइड्रेशन आपका सी थ्री एस का सबसे ज्यादा होता है। That's why early strength development जो होता है CEMENT के अंदर उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। लेकिन अगर फ्लैश सेट की बात करेंगे तो वो कौन है, सी थ्री ए। बेस्ट सीमेंटिंग मटेरियल होता है क्योंकि इसके अंदर आपका कैल्शियम भी है और आपका सिलिका भी है, और दोनों ही रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, स्ट्रेंथ फॉर्मेशन के लिए। फ्रीजिंग थॉविंग एक्शन जो होता है उसके खिलाफ रेजिस्टेंस जो होता है इसके कारण इंक्रीज होता है। साथ में जो इसकी हीट ऑफ हाइड्रेशन होती है वो लगभग सी फोर एफ की हीट ऑफ हाइड्रेशन के बराबर ही होती है। कितनी होती है, तीन दिनों पर साठ कैलोरी पर ग्राम है, नब्बे दिनों पर एक सौ छह कैलोरी पर ग्राम है। सो आई थिंक ये सारी की सारी बातें भी आपको यहाँ पर क्लियर हो गई होंगी। नाउ इसके बाद लास्ट में हम लोगों के पास आता है डाई कैल्शियम सिलिकेट। तरीका वही है लिखने का, सी टू एस इसका नाम लिखा जाएगा, पंद्रह से पैंतीस परसेंट है। और कब बनेगा ये, CEMENT में पानी मिलाने के एक साल के भीतर भीतर, यानी एक साल तक ये अपनी क्या देता है, प्रॉपर्टी निकाल कर देता है। यानी CEMENT के अंदर जो स्लो स्ट्रेंथ का कंसीडरेशन है, यानी स्लो स्ट्रेंथ जो फॉर्मेशन है वो किसकी वजह से है, वो सी टू एस की वजह से है। यानी हम कह सकते हैं कि CEMENT के अंदर जो प्रोग्रेसिव स्ट्रेंथ होती है, या फिर कह सकते हैं कि जो अल्टीमेट स्ट्रेंथ होती है वो किसके कारण होती है, सी टू एस के कारण होती है। अब देखिए इसके अंदर से जो हीट ऑफ हाइड्रेशन होता है वो सबसे कम बाहर निकलता है, तो इससे हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर एक नोट बनाकर लिख सकते हैं। यानी मास कंक्रीटिंग में, मास कंक्रीटिंग का मतलब होता है कि जब आप बहुत बड़े वॉल्यूम की कंक्रीट बना रहे हो, जैसे डैम अगर आप बना रहे हो तो इसके अंदर मास कंक्रीटिंग की जानी है, तो मास कंक्रीटिंग के समय जब आप CEMENT को काम में लेते हो तो बहुत ज़्यादा हीट ऑफ हाइड्रेशन बाहर निकलता है। उससे बचने के लिए आप ऐसा CEMENT बना सकते हो जिसके अंदर ये सी टू एस बहुत ज़्यादा हो। चूंकि इसके अंदर कैल्शियम भी है और सिलिका भी है, स्ट्रेंथ तो ये देगा लेकिन आपको अर्ली स्ट्रेंथ ही निकाल कर नहीं देगा। लेकिन ये बात भी सही है कि अगर आप इसका यूज बहुत ज़्यादा करते हो CEMENT के अंदर तो आपकी हीट ऑफ हाइड्रेशन बाहर नहीं निकलेगी, तो क्रैक्स का फॉर्मेशन भी नहीं होगा और आपको उसके लिए मेंटेनेंस भी नहीं करना पड़ेगा। तो ये सारी की सारी बातें हम यहाँ पर लिख सकते हैं। अगर हीट ऑफ हाइड्रेशन की बात करें तो इसका हीट ऑफ हाइड्रेशन तीन दिनों पर दस कैलोरी पर ग्राम है और नब्बे दिनों के ऊपर कितना है, ये चालीस कैलोरी पर ग्राम है।
सो आई थिंक ये क्वेश्चन भी आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि इस तरीके का अगर क्वेश्चन आ जाए तो उसका सॉल्यूशन हमें किस तरीके से करके आना है।